अमबाला शहर में रेजिस्ट्रियों को लेकर अक्सर लोगों को तंगी रहती है ऐसे में प्रशाशन भी समय समय पर नए नए कदम उठाने को तयार रहता है ऐसे में उपायुक्त विक्रम हमारे साथ मौजूद है उनसे जानने का प्रयास करेंगे कि क्या कुछ नए कदम क्या प्रशाशन द्वारा लाई जा रही है अभी जैसा कि आप सभी को पता है कि रेजिस्ट्रियों के बाद म्यूटेशन में कुछ दिनों का समय लगता था तो आज से हम यह शुरू कर रहे हैं कि जितनी भी हमारी रेजिस्ट्री होती है तो उसका म्यूटेशन सेम डे हो तभी ने का बताया जा रहा है तो क्या कुछ प्रसाशन जल से जल लोगों के लिए रहत लाने वाला सर इसके बाने में जरूर बताएं इसके लिए यह मामला मेरे संग्यान में आया था तो मैंने मीटिंग्स भी है इसमें जो कमिशनर साहब के साथ में भी और DTP जो विभाग है हम करें और जिनकी बंती है जो अप्रूब्ड एरिया में उनके जल्दी से जल्दी उनकी NDC और NOC दीजिए इसके लावा फिर तैसील में जब जाके वो रेजिस्ट्री करवाते हैं तो वह भी जल्दी हो जाए और म्यूटेशन का हमने जैसे बताया है कि सेम दिम्यूटेशन चैनल के दर्श करके देगे खबर अभी तक के माध्यम से दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे जिस प्रकार से ये रजिस्ट्री का मसला है कब तक सुल्जने की अतादार पर है इसमें रेजिस्ट्री का जो मुद्द है यह वाला थे वृश्यली NOC वाला फिर इसमें मेरी डाक्टे साब से बात हुई है तो जल्दी जो मैटर है स्पेशली मिन वाले एरियास में जो मैटर है यह वाला तो जल्दी सुलज जाएगा दूसरा मैं आपके माध्यम से लोगों से भी आगरे करूंगा कि जो कोई भी अनपरूट कोलोनी हो क्रिपया करके उसमें अनपरूवड एरिया में मकान या फिर फ्लोट और ना लें बहुत-बहुत शुक्रिया सर खबरे अभी तक करें तो जैसे कि उपायुक्त विक्रम जी ने बताया कि अनपरूवड कलोनी के अंदर प्लाट लेने से बचें प्लोट का जो यह मसला है यह इसी तरीके से समस्या पैदा करता है ऐसे में अमबाला से खबरे अभी तक डिजिटल के लिए पंखिल वर्मा की रिपोर्ट